नमस्कार student, welcome to GK by Jyoti ma'am. Friends, अगर आप इस चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में जो बेल आइकन होता है उसको प्रेस जरूर कीजिएगा ताकि आने वाली हर एक नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास बिल्कुल टाइम से पहुंच सके। फ्रेंड्स, इससे पहले मैं आपको Haryana gk MCQ की फोर वीडियो प्रोवाइड करवा चुकी हूँ। आज की ये हमारी फिफ्थ वीडियो है और जो हमारी लास्ट वाली वीडियो थी, यानी कि जो हमारी फोर्थ वीडियो थी, उसमें मैंने आपको हरियाणा का जो ट्रांसपोर्ट वाला सिस्टम था वो वाला कंप्लीट करवाया था और उसमें कुछ नदियों के बारे में भी मैंने आपको क्वेश्चनों को डिस्कस करवाया था। आज की इस वीडियो में हम कुछ नदियों को देखेंगे और आगे जो मिक्स क्वेश्चन है उनको देखेंगे। तो ज़्यादा टाइम ना गवाते हुए चलिए हम अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए, कल तक हम, कल जो हमारी वीडियो हुई थी, जो फोर्थ नंबर की वीडियो थी, वहाँ तक हम एक सौ सत्ताईस क्वेश्चनों को कवर कर चुके हैं। अब हम एक सौ अट्ठाईस क्वेश्चन से लगते हैं और लगभग वन फिफ्टी क्वेश्चन हम इस वीडियो में क्या करेंगे, कवर करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर क्वेश्चन बोल रहा है, आमरी नदी और बलियाली नदी हरियाणा में बहने वाली वर्तमान में किस नदी की सहायक नदियां हैं? तो देखिए, जो ये आमरी नदी है और जो ये बलियाली नदी है, ये क्या है, सहायक नदियां हैं। सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि सहायक होती क्या है, सहायक नदियां होती क्या है। तो जो नदी मेन नदी जो होती है, जैसे मान लीजिए हमारी यमुना नदी है और यमुना नदी की जो सहायक नदियां हैं वो अगर उसमें पानी गिराती हैं उस, और जब वो पानी गिराती हैं तो जो हमारी यमुना नदी है वो क्या होती है, आगे बढ़ जाती है। तो इसी को क्या बोला जाता है, सहायक नदियाँ बोला जाता है। यानी कि जो हमारी आमरी नदी है और जो हमारी बलियाली नदी है, तो ये पूछा गया है कि ये किस नदी की सहायक नदियाँ है। तो सहायक आपको मैं समझती हूँ पता चल गया होगा, सहायक वो होती है जो उस पानी को, जो उस नदी के पानी को आगे बढ़ने में सहारा लगाए, उसी को क्या बोला जाता है, सहायक बोला जाता है। तो यहाँ पर जो हमारा ऑप्शन हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। जो टांगरी नदी है, टांगरी नदी की जो सहायक नदियाँ है वो आमरी नदी है और जो बलियाली नदी है। जो हमारी टांगरी नदी है इसका जो उद्गम होता है वो मोरनी पहाड़ियों से होता है और मोरनी पहाड़ियों का जो नाम है वो वहाँ पर रहने वाली मोरनी नामक एक रानी थी, उसकी वजह से इसका इन पहाड़ियों का नाम क्या पड़ा है, मोरनी पहाड़ियाँ पड़ा है। तो ये आपको ध्यान रख लेना है। ये अंबाला के छज्जू माजरा के निकट आमरी टांगरी में अपना क्या गिराती है, पा, पानी गिराती है। जो ये आमरी नदी है और जो बलियाली नदी है, जो छज्जू माजरा नामक गांव है अंबाला में, वहां पर क्या करती है, ये अपना पानी गिराती है। ये बात आपको ध्यान रख लेनी है। साथ के साथ आपको ये पता होना चाहिए जो हमारी यमुना नदी है, यमुना नदी की सहायक नदियाँ कौन कौन सी है, वो हमारी पथराला है, सोम है, बूढ़ी यमुना है। ये हमारी तीन यमुना नदी की क्या है, सहायक नदियाँ हैं। और जो हमारी घग्गर नदी है, घग्गर नदी की जो सहायक नदियाँ है वो है मारकंडा, टांगरी, कौशल्या और जाजरा। ये इनकी सहायक नदियाँ है घग्गर नदी की। नेक्स्ट हमारी साहिबी नदी है जो कि ऑप्शन में दिया गया ऑप्शन नंबर डी में। तो साहिबी नदी की जो सहायक नदियाँ है वो दोहन है, इंदौरी है और कृष्णावती है। तो ये हमारा क्वेश्चन यहाँ पर कंप्लीट होता है। उम्मीद करती हूँ ये क्वेश्चन आपको समझ अच्छे से आ गया होगा। अब चलिए हम आगे बढ़ते हैं।
बरकानिया नाला, देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आज के जो ये क्वेश्चन है नदियों से रिलेटेड है और नदियों से रिलेटेड हर एक एग्जाम में कोई ना कोई क्वेश्चन जरूर पूछा जाता है। तो ये यहाँ पर क्वेश्चन पूछा गया है 129, बरकानिया नाला हरियाणा में बहने वाली किस नदी में अपना पानी गिराता है? तो ये कौन सी नदी में गिराता है? ये साहिबी नदी में गिराता है। और कहाँ पर गिराता है? जो कोट कासिम नामक जगह है राजस्थान में, वहां पर ये क्या करता है? अपना पानी गिराता है। यमुना नदी की हम सहायक नदियां पढ़ चुके हैं लास्ट पीछे वाले क्वेश्चन में, और घग्गर नदी की भी हम सहायक नदियां पढ़ चुके हैं। अब हम मारकंडा नदी की जो सहायक नदी है उनको भी देख लेते हैं। जो हमारी मारकंडा नदी है इसकी जो सहायक नदियां है वो तीन है, एक रन, सेकंड बेगना और थर्ड नकटी। तो ये आपको ध्यान रख लेना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौशल्या नामक बांध हरियाणा के किस शहर में बनाया गया है? ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जो कौशल्या बांध है वो कहाँ पर बनाया गया है? ये पिंजौर पंचकुला में बनाया गया है। इसका जो निर्माण कार्य स्टार्ट किया था वो वर्ष 2008 में किया गया था और यह कंप्लीट कब हो गया था? वर्ष 2012 में हो गया था। कौशल्या व घग्गर नदी पर यह क्या किया गया है? बांध बनाया गया है। जो हमारी कौशल्या नदी है और जो हमारी घग्गर नदी है उन दोनों के ऊपर ये क्या किया गया है? कौशल्या नामक का बांध बनाया गया है और यह पिंजौर पंचकुला में है। ये भी आपको ध्यान रख लेना है। अब देखिए हम आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, चेक बांध हरियाणा की कौन सी नदी पर बनाया गया है? तो चेक बांध कौन सी नदी पर बनाया गया है? तो चेक बांध हमारी सोम नदी पर बनाया गया है। जो चेक बांध होता है उसी को क्या बोला जाता है? पथराला बांध बोला जाता है। और जो चेक होता है ये क्या है? मिट्टी से बना हुआ बांध होता है, ये कच्चा बांध होता है, इसलिए इसे पथराला बांध भी कहा जाता है। और जो ये चेक बांध है ये कहाँ पर है? सॉरी, ये जो यमुनानगर है हमारा, यमुनानगर में हथनी कुंड बैराज है और ताजेवाला बांध है। और जो ये हमारा ताजेवाला बांध है यह वर्ष 1873 में बनाया गया था। इसे क्या बोला जाता है? The hidden paradise of Haryana बोला जाता है और इसे मछुआरों का स्वर्ग स्थान भी बोला जाता है। और अटल बिहारी जी जो थे इनकी अस्थियों को भी यहाँ पर क्या किया गया था? विसर्जित किया गया था। जो यमुनानगर के जो बांध है वो यहाँ पर बता रहे हैं, जो है थर्ड बांध है पथराला बैराज या फिर जो इसे बोला जाता है चेक बांध, इसका जो निर्माण कार्य है वो वर्ष अठारह सौ पिचहत्तर छिहत्तर में किया गया था। फिर आगे है खिलान वाला खोल, या इसे खोल वाला खिलान भी बोला जाता है, तो ये आपको ध्यान रख लेना है, ये भी हमारा यमुनानगर में है। लाल टोपी बांध ये भी हमारा कहाँ पर है? यमुनानगर में है। और जो ये हमारा खिलान वाला खोल है यह 3200 एकड़ भूमि को सींचने के लिए बनाया गया है, ये आपको ध्यान रख लेना है। तो जो ये हमारा सोम बांध है ये आपको सबसे पहले तो ये पता होना चाहिए कहाँ पर है, तो ये हमारे यमुनानगर में है। और यह कौन सी नदी के ऊपर बनाया गया है? तो यह सोम नदी पर बनाया गया है। साथ ही साथ आपको ये ध्यान रखना चाहिए जो चेक बांध है उसे ही क्या बोला जाता है? पथराला बांध बोला जाता है। और यहाँ पर जो जितने भी यमुनानगर में बांध है वो मैंने आपको बता दिया है, जैसे कि हथनी कुंड बांध हो गया हमारा, ताजेवाला बांध हो गया। हथनी कुंड बांध को क्या बोला जाता है? मछुआरों का स्वर्ग स्थान बोला जाता है। और जो ताजेवाला बांध है इसे क्या बोला जाता है? The hidden paradise of Haryana बोला जाता है। तो ये आपको ध्यान रख लेना है। अब देखिए हम आगे बढ़ते हैं।
यहीं पे है। देखिए, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हरियाणा में 50 किलोमीटर तक बहने वाली नदी निम्न में से कौन सी है? तो ये हमारी कौन सी नदी है? दोहन नदी है। इसका जो उद्गम होता है वो राजस्थान के नीम का थाना क्षेत्र से होता है और इसको लेकर दो कहानियां प्रचलित है। एक तो यही है कि इसका उद्गम कहाँ से होता है कि राजस्थान के नीम के थाना के क्षेत्र से इसका क्या होता है, उद्गम होता है। लेकिन ये भी बताया जाता है कि जो भृगु ऋषि थे और जो उनकी वाइफ थी, पत्नी जो उनकी थी, उसका नाम था पोलिमा, उनकी आंखों के आंसुओं से जो धारा बह रही थी उससे क्या हुआ है, इसका उद्गम हुआ। तो ये दो बातें बताई जाती हैं, तो ये आपको ध्यान रख लेना है। जो दोहन नदी है ये हरियाणा में सिर्फ 50 किलोमीटर तक बहती है, ये आपको ध्यान रखना है। और इसका जो उद्गम स्थान है वो कहाँ पर है, राजस्थान में एक जगह है नीम का थाना क्षेत्र, वहां से इसका क्या होता है, उद्गम होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये नदियों से रिलेटेड नहीं है, नदियों से रिलेटेड जितने हमारे क्वेश्चन थे वो हम कवर कर चुके हैं। आगे जो आगे क्वेश्चन आएंगे नदियों से रिलेटेड हम उनमें उनको कवर कर लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा विधानसभा में कितनी सीटें अनुसूचित जातियों के लिए आरक्षित है? तो ये देखिए बहुत ही इजी सा क्वेश्चन है, लेकिन इस इजी क्वेश्चन के साथ मैं यहाँ पर आपको ना फुल एक्सप्लेनेशन दूंगी, पहले कितनी थी, अब कितनी है, और रिजर्व कितनी थी उस टाइम पर और अब कितनी है। तो यहाँ पर अब की पूछी गई है कि हरियाणा में एट प्रेजेंट अनुसूचित जातियों के लिए विधानसभा में कितनी सीटें आरक्षित हैं, तो वो 17 सीटें आरक्षित है, ये आपको ध्यान रख लेना है। और टोटल सीटें एट प्रेजेंट में कितनी है, 90 है। तो देखिए जब हमारे हरियाणा का गठन हुआ था 1 नवंबर 1966 को, जब हम पंजाब से अलग हुए थे, उस समय हमारे हरियाणा में जो टोटल सीटें थी वो कितनी थी, विधानसभा की 54 सीटें थी और उनमें से 10 आरक्षित सीटें थी, जो कि पहली विधानसभा हुई थी। उसके बाद क्या होता है, अगले ही वर्ष क्या होता है, अगली विधानसभा का गठन होता है, वो जो दूसरी विधानसभा होती है उसमें क्या होता है, 81 सीटें बन जाती हैं वर्ष 1967 में। और एट प्रेजेंट हमारे हरियाणा में जो विधानसभा की सीटें हैं वो 90 हैं। और ये 90 सीटें कौन सी विधानसभा में हुई थी, तो ये पांचवी विधानसभा में हुई थी। और इसमें कितनी सीटें आरक्षित हैं, 17 सीटें आरक्षित हैं। ये 22 जिलों में सत्रह बाईस जिलों में से 17 जिले में क्या है, आरक्षित सीटें हैं। और 5 जिले ऐसे हैं जिनमें कोई भी आरक्षित सीटें नहीं है, तो वो कौन कौन से हैं, जैसे कि हमारा फरीदाबाद, नूह, महेंद्रगढ़, दादरी और पंचकुला। ये 5 ऐसे जिले हैं जहां पर कोई भी विधानसभा की सीटें आरक्षित नहीं है। तो ये क्वेश्चन आपको अच्छे से कवर करना है। जब हमारे हरियाणा का गठन हुआ था उस टाइम पर जो सीटें थी वो कितनी थी, 54 थी, और उन 54 में से 10 हमारी आरक्षित सीटें थी और 44 जो सीटें थी वो कितनी थी, सामान्य कैटेगरी के लिए थी। और ये हमारी पहली विधानसभा में थी। सेकंड हमारी विधानसभा कब हुई थी, वर्ष 1967 में हुई थी, जब हमारा हरियाणा का गठन हुआ था, उससे एक वर्ष बाद में हुई थी, इक्यासी सीटें हो गई थी ये दूसरी विधानसभा में। और ये पूछा जाता है कि ये क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि जो ये हमारी नब्बे सीटें हैं ये कब तक रहेंगी, तो ये आपको ध्यान रख लेना है। जो परिसीमन आयोग है वो उसने डिसाइड किया है कि जो ये हमारी विधानसभा की नब्बे सीटें रहेंगी ये वर्ष दो हज़ार छब्बीस तक रहेंगी, तो ये आपको ध्यान रख लेना है। वर्ष 2026 तक ही हमारी कितनी सीटें बनी रहेंगी, नब्बे सीटें बनी रहेंगी, ये आपको ध्यान रख लेना है। अब देखिए हम आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजा हर्षवर्धन ने कुरुक्षेत्र के पास थानेसर में अपनी राजधानी स्थापित की थी। तो ये पूछा गया कि कौन सी शताब्दी में की थी, छठी शताब्दी में, सातवीं शताब्दी में, आठवीं शताब्दी में, नौवीं शताब्दी में। तो यहाँ पर आपको ध्यान रख लेना है, ये इन्होंने अपनी जो राजधानी थानेसर में स्थापित की थी, कुरुक्षेत्र राजस्थान सॉरी था, थानेसर में, वो कब की थी, सातवीं शताब्दी में की थी। देखिए जो हमारे हर्षवर्धन जी है, इनका जो शासनकाल है वो 606 ईस्वी से लेकर छह सौ सैंतालीस ईस्वी तक है। देखिए एक होता है शासनकाल और एक होता है जीवन काल। तो इनका जो जीवन काल है वो 590 से है, 590 ईस्वी से इनका जो है जीवन काल है, 590 से लेकर छह सौ सैंतालीस तक तो इनका जीवन काल है, और 606 ईस्वी से लेकर छह सौ सैंतालीस ईस्वी तक इनका इनका क्या है, शासनकाल है। और ये वर्धन वंश के सबसे शक्तिशाली शासक हुए हैं और इनके दरबार में एक कवि रहा करते थे, इनके जो फ्रेंड भी थे और कवि भी थे, उनका नाम था बाणभट्ट। और बाणभट्ट ने दो पुस्तकों की रचना की थी, एक की थी हर्षचरित और एक की थी कादम्बरी। और जो हर्षवर्धन थे वो खुद भी एक अच्छे अच्छे लिखते थे, उनकी उन्होंने भी कुछ चीज़ों की रचना की है जिसमें नाम है रत्नावली, नागानंद और प्रियदर्शिका। इन तीनों की रचना की थी हर्षवर्धन ने, लेकिन हर्षचरित और कादम्बरी की जो रचना की थी वो की थी इनके दरबारी कवि और इनके फ्रेंड बाणभट्ट ने। इनके समय में क्या होता है, एक चीनी यात्री जो है भारत आता है और वो हरियाणा में भी आता है, तो वो हवेन स्वांग उसका नाम था और इसे हवेन स्वांग को यात्रियों का राजकुमार कहा जाता है। हवेन स्वांग छह सौ उनतीस ईस्वी से लेकर छह सौ चौवालीस ईस्वी तक यहाँ पर रहता है। और इन्होंने क्या है, एक पुस्तक की रचना की थी सी यू की। जो हवेन स्वांग थे इन्होंने एक पुस्तक की रचना की थी, उसका नाम था सी यू की। और जो ये सी यू की बुक है इसमें हरियाणा के तीन शहरों का वर्णन मिलता है, एक सुध जो कि यमुनानगर में है, सेकंड टोहाना जो कि फतेहाबाद में है, और थर्ड थानेसर जो कि कुरुक्षेत्र में है। तो ये आपको ध्यान रख लेना है। एक पूछा जाता है आपसे जीवन काल और एक पूछा जाता है आपसे शासनकाल। तो जीवन काल इनका रहा है पाँच सौ नब्बे से छह सौ सैंतालीस ईस्वी पूर्व, और इनका जो शासनकाल रहा है वो छह सौ छह ईस्वी से छह सौ सैंतालीस ईस्वी पूर्व रहा है। तो ये बात आपको ध्यान रख लेनी है। इन्होंने अपनी दो राजधानियां बनाई थी, एक थानेसर को बनाया था और सेकंड इन्होंने अपनी जो राजधानी बनाया था वो कन्नौज को बनाया था। और कन्नौज को इन्होंने अपनी राजधानी इसलिए बनाया था जो इनकी बहन थी राज्यश्री, उनके जो हस्बैंड थे उनकी क्या हो गई थी, मृत्यु हो गई थी। तो इस वजह से कन्नौज का शासन ये अच्छे से चला सके, इसलिए उन्होंने क्या बनाया था, कन्नौज को अपनी सेकंड राजधानी बनाया था। तो ये भी आपको ध्यान रख लेना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, स्वतंत्रता सेनानी पंडित नेकी राम शर्मा का जन्म कहाँ हुआ था? तो ये पूछा गया कि जो हमारे पंडित नेकी राम शर्मा है इनका जन्म किस जिले में हुआ था? तो इनका जन्म हुआ था भिवानी के लंगा गांव में हुआ था। और आपको साथ के साथ ये ध्यान रख लेना है, जो हमारे पंडित नेकीराम शर्मा जी है इनका एक जो है वाक्य बहुत ही ज़्यादा फेमस हुआ था और वो वाक्य जो है बार बार हरियाणा के जो एग्जाम होते हैं, HSSC जो भी एग्जाम कंडक्ट करवाती है उनमें ज़रूर से ज़रूर पूछती है। तो ये आपको ध्यान रख लेना है। इन्होंने जब हमारा प्रथम विश्व युद्ध चल रहा था, जो महात्मा गांधी जी है उन्होंने उनको अंग्रेजों ने कहा था कि आप जो ये हमारा प्रथम विश्व युद्ध है इसमें भारतीयों को शामिल करवाओ, अगर आप इसमें भारतीयों को शामिल करवाते हैं तो हम आपसे प्रॉमिस करते हैं कि ये युद्ध समाप्त होने के बाद हम क्या करेंगे, भारत को छोड़कर चले जाएंगे। तो महात्मा गांधी जी सोचते हैं कि ठीक है, ये ऐसे कह रही हैं तो हम क्या करते हैं, जो सैनिक हैं उनको क्या करवाते हैं, भर्ती करवाते हैं। तो जो है सबसे ज़्यादा सैनिक कहाँ से भर्ती हुए थे हरियाणा में, तो वो जो जिला है वो रोहतक है, जहाँ पर सबसे ज़्यादा सैनिक क्या हुए थे, भर्ती हुए थे। जो पंडित नेकीराम शर्मा है ये महात्मा गांधी जी के विरुद्ध थे और ये बोल रहे थे जो ये प्रथम विश्व युद्ध है इसी के विरुद्ध थे और ये कह रहे थे कि जो एक इन्होंने इन ये इन्होंने कहा था, इनको ना एक अंग्रेज अधिकारी ने अपनी साइड बुलाकर बोला था कि आप इसमें आ, अपनी टांग क्यों अड़ा रहे हैं, आप क्या है एक ज़मीन का छोटा सा टुकड़ा ले लीजिए और आप इस जो भी ये हम प्रथम विश्व युद्ध चल रहा है इसमें जो हम भर्ती अभियान करवा रहे हैं सैनिकों को, इससे आप दूर रहिए। तो उस समय पर नेकीराम शर्मा ने एक बहुत ही अच्छी लाइन बोली थी और ये लाइन बार बार एग्जाम में पूछी जाती है। इन्होंने कहा था कि मुझे ज़मीन का एक छोटा सा टुकड़ा नहीं चाहिए, बल्कि मुझे क्या चाहिए, जो मेरा भारत है उसकी पूरी की पूरी ज़मीन चाहिए। यानी कि आप क्या करो, जो हमारा भारत है इसको आज़ाद करके चले जाओ। तो इन, इनका ये वाक्य बार बार पूछा जाता है और इन्हें हरियाणा केसरी के नाम से भी क्या किया जाता है, जाना जाता है। तो ये बात आपको पंडित नेकीराम शर्मा के बारे में जाननी जाननी है कि इन्होंने बोला था मुझे ज़मीन का एक छोटा सा टुकड़ा नहीं चाहिए, संपूर्ण भारत की हमें क्या चाहिए, ज़मीन चाहिए। अब देखिए हम आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विभाजन के बाद पंजाब का पूर्वी न्यायालय स्थापित किया गया था। देखिए ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यहाँ से आपको ना तीन क्वेश्चन फाइंड आउट करने हैं। एक पूछा जाएगा आपसे, आज़ादी से पहले जो हमारा हरियाणा है, हरियाणा और पंजाब है, उसका हाई कोर्ट कहाँ पर होता था। फिर पूछा जाएगा कि आज़ादी के बाद कहाँ पर होता था, और पीछा फिर पूछा जाएगा जो हमारा चंडीगढ़ में ये कब स्थापित किया गया था। तो ये आपको ध्यान रख लेना है। जो हमारा विभाजन के बाद पंजाब का पूर्वी न्यायालय था ये शिमला में था, और इसका जो फर्स्ट चीफ जस्टिस था वो था रामलाल, जो कि स्वतंत्र भारत में क्या हुआ था, पैदा हुआ था।
जो हमारा हरियाणा और पंजाब की हाई कोर्ट आज़ादी से पहले कहाँ पर हुआ करती थी? लाहौर में हुआ करती थी और इसे लाहौर हाई कोर्ट बोला जाता है। इसकी स्थापना गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1915 के तहत 1919 में हुई थी, ये आपको ध्यान रख लेना है। जो एक्ट था वो था गवर्नमेंट इंडिया एक्ट 1915 और इसकी स्थापना हुई थी 1919 में, ये आपको ध्यान रख लेना है। और उसके बाद जब हमारा जो विभाजन हो जाता है, यानी कि जब हम हमारा भारत पाकिस्तान से अलग हो जाता है, पहले जब पाकिस्तान में था, पाकिस्तान के साथ था तो लाहौर में थी हमारी जो हाई कोर्ट थी। उसके बाद जब हम पाकिस्तान से आज़ाद हो जाता है हमारा भारत, तो फिर वो कहाँ पर स्थानांतरित कर दी जाती है? शिमला में स्थानांतरित कर दी जाती है। तो उस समय पर जो हमारा हरियाणा पंजाब हाई कोर्ट था उसका जो चीफ जस्टिस था वो रामलाल था। और उसके बाद फिर ये चंडीगढ़ में इसकी जो क्या है स्थानांतरित कर दिया जाता है शिमला से। तो इसके जो फर्स्ट चीफ जस्टिस थे वो कौन थे? अमरनाथ भंडारी थे। और जो ये हमारे अमरनाथ भंडारी हैं इनका क्या है सबसे लंबा कार्यकाल है, तो ये आपको ध्यान रख लेना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 137, अंतरिक्ष अभियान में कल्पना चावला की मृत्यु कब हुई थी? देखिए जो ये कल्पना चावला है ये हमें एक बहुत ही इजी सी डेट देकर गई है, एक का महीना दो ना, एक की तारीख दो का महीना तीन की साल, यानी कि एक दो तीन। तो आपको अगर एक दो तीन ये याद हो जाता है तो इससे क्या हो जाएगा, आपको कल्पना चावला की जो मृत्यु है उसकी डेट आपको याद हो जाएगी, यानी कि एक फरवरी 2003 को इनका क्या हुआ था, निधन हुआ था। इन्होंने अंतरिक्ष की उड़ान दो टाइम की थी। फर्स्ट टाइम की थी इन्होंने वर्ष 1997 में और सेकंड टाइम की थी इन्होंने वर्ष 2003 में। 16 जनवरी को इन्होंने स्टार्ट किया था और जब ये वापस आ रहे थे तो 1 फरवरी 2003 को इनका जो कोलंबिया नामक का विमान था वो क्या हो जाता है, दुर्घटनाग्रस्त हो जाता है और दुर्घटना होने के बाद क्या हो जाती है, इनकी मृत्यु हो जाती है। तो ये आपको ध्यान रख लेना है। चंडीगढ़ शहर और आधुनिक वास्तुकला का एक बेहतरीन उदाहरण है, इसकी रूपरेखा किसने बनाई थी? तो देखिए जो हमारा चंडीगढ़ शहर है एक सौ एक सौ चौदह एक सौ चौदह किलोमीटर का ये एक छोटा सा एरिया है जो कि बहुत ही खूबसूरत है, तो ये आपको ध्यान रख लेना है। इसका जो निर्माण किया था या फिर जो इसकी वास्तुकला की थी वो किसने की थी, ली कार्बुजियर ने की थी। और ली कार्बुजियर ने कहाँ की नागरिकता हासिल की थी, फ्रांस की नागरिकता इन्होंने हासिल की थी। लेकिन वैसे इनका जन्म कहाँ पर हुआ था, स्विट्जरलैंड में हुआ था। और 2 अप्रैल उन्नीस सौ बावन को क्या किया था, चंडीगढ़ की स्थापना की गई थी और चंडीगढ़ को पंडित जवाहरलाल नेहरू के सपनों का शहर कहा जाता है, तो ये आपको ध्यान रख लेना है। अब देखिए हम आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा के सर्वाधिक प्रसिद्ध रागनी गायक कौन है जिन्हें सूर्य कवि के नाम से जाना जाता है? तो देखिए जो हमारे सूर्य कवि है वो पंडित लक्ष्मीचंद जी को कहा जाता है। और पंडित लक्ष्मीचंद जी है जो इनका जो जन्म है वो सोनीपत में हुआ था।
और इन्हें सूफी दर्शन की मीरा भी कहा जाता है, संपूर्ण कविता का कालिदास कहा जाता है और इन्हें सूर्य कवि कहा जाता है। ये क्या थे? अनपढ़ थे और अनपढ़ होते हुए भी जो बहुत सारी यूनिवर्सिटियाँ इनके ऊपर क्या कर रही हैं, शोध कार्य कर रही हैं कि अनपढ़ होते हुए भी किसी व्यक्ति के पास इतना ज्ञान कैसे हो सकता है। तो इसके लिए क्या चला, इनके दिमाग के ऊपर क्या चला हुआ है, शोध कार्य भी चला हुआ है। तो ये भी आपको ध्यान रख लेना है। और जो इनके गुरु थे वो कौन थे? मान सिंह थे। और जो किशन लाल भाट है, यहाँ पर ऑप्शन ए में दिया गया है, इनके बारे में भी आपको जान लेना है। किशन भाट जो है ये हरियाणा में सांग परंपरा को शुरू करने का श्रेय इनको जाता है। ये कहाँ से थे? मेरठ से थे। तो ये भी आपको ध्यान रख लेना है। अब हम आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 140 है, रियो ओलंपिक 2016 की कांस्य पदक विजेता साक्षी मलिक का जन्म रोहतक के किस गांव में हुआ था? तो सबसे पहले आपको ये ध्यान रख लेना है, जो हमारी साक्षी मलिक है इन्होंने क्या किया है, जो रियो ओलंपिक हुए थे वर्ष 2016 में, इसमें इन्होंने क्या किया है, कांस्य पदक को क्या किया है, जीता है। तो आपसे इनकी ना बहुत बार डीएमसी पूछी गई है, तो ये डीएमसी आपको ध्यान रख लेनी है, यानी कि जो इनकी डेट ऑफ बर्थ है वो आपको ध्यान रख लेनी है। वो इनकी डेट ऑफ बर्थ जो है वो 3 सितंबर उन्नीस सौ बानवे है, तो ये आपको ध्यान रखना है। जो साक्षी मलिक है इनकी डेट ऑफ बर्थ पूछी गई है HSSC द्वारा, तो ये आपको ध्यान रखना है। और इनका जन्म हुआ था रोहतक के मोखरा गांव में। अब देखिए हम आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, भीमा देवी कॉम्प्लेक्स कहाँ पर है? तो जो ये हमारा भीमा देवी कॉम्प्लेक्स है ये पिंजौर पंचकुला में है। इसका निर्माण 8वीं से 11वीं सदी में करवाया गया था। और जो मध्य प्रदेश के खजुराहो के जो जैन मंदिर है उसके ऊपर ये क्या है, आधारित है। और इसे उत्तर भारत का खजुराहो कहा जाता है। और इसे क्या किया गया था, वर्ष बारह सौ चौवन ईस्वी में नसीरुद्दीन महमूद के द्वारा इसे क्या कर दिया गया था, नष्ट कर दिया गया था। और जो ये नसीरुद्दीन महमूद है ये क्या है, टोपियां बुनकर अपना क्या करते थे, अपनी आजीविका को चलाते थे। लास्ट टाइम में जब इनका जो लास्ट टाइम आ गया था उस टाइम पर ये क्या करते थे, जो टोपियां होती हैं उनको बुनकर अपना क्या करते थे, आजीविका ये चलाते थे। और इन्होंने बारह सौ चौवन ईस्वी में जो हमारा भीमा देवी कॉम्प्लेक्स है उस पिंजौर पंचकुला में उसको नष्ट कर दिया था। तो ये आपको ध्यान रख लेना है। अब देखिए हम आगे बढ़ते हैं। निम्न में से एक प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार वर्ष 2019 के विजेता कौन है? तो ये हमारी है शिवांगी पाठक, जो कि एक पर्वतारोही है, यानी कि माउंटेनर है। और इनका जो संबंध है वो कहाँ से है, हिसार से है। इन्हें क्या बोला जाता है, द ईगल ऑफ माउंटेन इन्हें बोला जाता है। और ये हरियाणा से सबसे छोटी उम्र की लड़की है जो माउंट एवरेस्ट पर चढ़ी है। महज 16 वर्ष की ये लड़की थी उस टाइम पर जब ये माउंट एवरेस्ट पर चढ़ी थी। और इन्हें क्या किया गया है, प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार वर्ष 2019 से क्या किया गया है, नवाजा गया है। तो ये आपको ध्यान रख लेना है। अब देखिए हम आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, निर्मल तंवर भारतीय वॉलीबॉल टीम के कप्तान हरियाणा में किस जिले से हैं? तो ये देखिए, सबसे पहले आपको ध्यान रख लेना है, वॉलीबॉल जो खेल होता है उसमें खिलाड़ियों की जो संख्या रहती है वो छः रहती है। और जो ये निर्मल तंवर है ये कहाँ से है? अपने पानीपत से इनका संबंध है। और पानीपत को अन्य किस नाम से जाना जाता है? तो ये आपको ध्यान रख लेना है। पानीपत को कास्ट ऑफ कैपिटल कहा जाता है और इसे कास्ट ऑफ कैपिटल इसलिए कहा जाता है क्योंकि जो यहाँ पर है ना रिसाइकल बहुत ज़्यादा की जाती है, तो इसलिए कास्ट ऑफ कैपिटल कहा जाता है। इसे हैंडलूम सिटी कहा जाता है, वीवर सिटी कहा जाता है। वीवर सिटी इसलिए कहा जाता है यहाँ पर सबसे ज़्यादा ऊन का क्या किया जाता है, कार्य किया जाता है। इसे बुनकरों का शहर कहा जाता है, हथकरघा शहर कहा जाता है, पेट्रोकेमिकल हब भी इसे ही कहा जाता है। तो ये आपको ध्यान रख लेना है। और साथ के साथ आपको ये भी ध्यान रख लेना है जो पानीपत का पचरंगा अचार है वो विश्व भर में क्या है, प्रसिद्ध है। तो ये आपको ध्यान रख लेना है, जब भी आप पानीपत की साइड आओ तो आपने क्या करना है, एक पंचरंगा अचार का डिब्बा अपने साथ लेकर जाना है, ठीक है। तो अब हम आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, हरियाणा प्रदेश में एकमात्र शहर जहां पर भारतीय रेलवे द्वारा नैरो गेज बिछाया गया है। तो ये देखिए मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। जो हमारा हरियाणा है एकमात्र ऐसा शहर है जहां पर जो भारतीय रेलवे है उसके द्वारा क्या किया गया है, नैरो गेज बिछाया गया है। और जो सबसे पहले मैंने आपको जब हमारा हरियाणा का ट्रांसपोर्ट कर रहे थे वहाँ पर मैंने आपको तीन तरह की, सॉरी चार तरह की गेज बताई थी, जिसमें एक हमारी नैरो गेज है, मीटर गेज है, ब्रॉड गेज है और स्टैंडर्ड गेज है। तो ये हमारी चार गेज मैंने आपको बताई थी ट्रांसपोर्ट वाली वीडियो में। तो वहाँ पर मैंने आपको बताया था जो नैरो गेज होती है उसकी जो लंबाई होती है वो एक हज़ार मीटर से भी कम होती है, इसलिए उसे क्या बोला जाता है, नैरो गेज बोला जाता है। तो इसकी लंबाई कितनी है, जीरो पॉइंट सात सौ बासठ मीटर की इसकी लंबाई होती है। तो यहाँ पर पूछा गया कि किस शहर में इस, इसको बिछाया गया है, तो इसको कालका में बिछाया गया और जो कालका है वो पंचकुला का हिस्सा है। तो यह कालका से लेकर शिमला तक जाती है। सबसे पहले तो आपको ये ध्यान रख लेना है कि ये जो बिछाई गई थी इसके लिए योजना कहाँ पर बनाई थी, तो हिमाचल प्रदेश के किन्नौर जिले का एक कल्पा क्षेत्र है, वहाँ पर बैठकर वर्ष अठारह सौ छियानवे ईस्वी में क्या किया गया था, इसके लिए योजना बनाई गई थी और इसको अठारह सौ सतानवे ईस्वी में बिछाना स्टार्ट कर, कर दिया था। अठारह सौ अट्ठानवे ईस्वी में इसको बिछा दिया गया था और 9 नवंबर 1903 को इसमें सबसे पहले रेल चलाई गई थी। और जो रेल चलाई गई थी उसका क्या नाम था, क्राउन ट्वेल्व उसका नाम था। ये आपको ध्यान ध्यान रख लेना है, क्राउन ज्वेल उसका नाम था जो रेल चलाकर लाई गई थी। और जो ये कालका से जब हम शिमला की साइड जाते हैं तो रास्ते में क्या है, अठारह स्टेशन आते हैं, एक सौ तीन सुरंग आती है। और जो इन 103 सुरंगों में से जो तैंतीसवें नंबर की जो सुरंग है वो बड़ोग सुरंग है, जो कि सबसे लंबी सुरंग है। तो आपने मुझे एक क्वेश्चन बताना है कमेंट करके, जो मैंने बताया कि ये 18 स्टेशनों से गुजरती है, 103 सुरंगों से गुजरती है, तो आपने मुझे ये बताना है कि इसमें कितने घुमावदार मोड़ आते हैं। तो ये आपके लिए होमवर्क क्वेश्चन है, तो आपने मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है। जो हमारी नैरो गेज है जब ये कालका से लेकर शिमला की साइड जाती है तो इसमें कितने घुमावदार मोड़ आते हैं, तो ये आपने मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है क्वेश्चन को। अब देखिए हम आगे बढ़ते हैं।
कालका शिमला रेल मार्ग को यूनेस्को द्वारा विश्व धरोहर का दर्जा कब दिया गया था? ये मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। जो ये हमारे लास्ट क्वेश्चन हमने डिस्कस किया था कि ये कालका से लेकर शिमला तक हमारी नैरो गेज बिछाई गई है। तो इसको जो हमारी यूनेस्को है, यूनेस्को ने क्या किया है, इसे 8 जुलाई वर्ष 2008 में क्या कर दिया गया है, विश्व धरोहर का क्या दे दिया गया है, दर्जा दे दिया गया है। इसे जो यूनेस्को है, इसका यूनाइटेड एजुकेशन साइंस, ये इसकी क्या बनती है, फुल फॉर्म बनती है, तो ये आपने ध्यान रख लेना है। हरियाणा के मध्य जिलों को निम्न में से कौन सा रेल मार्ग कवर करता है? तो देखिए यहाँ पर क्या पूछा गया है, जो हमारा हरियाणा है, हरियाणा के जो बीच वाले जिले हैं इनको निम्न में से कौन सा रेल मार्ग कवर करता है? तो यहाँ पर रेल मार्ग पूछा गया है, तो ये करता है दिल्ली फिरोजपुर रेल मार्ग। अगर आपने हमारी जो हमारे रेल हरियाणा का रेल परिवहन है वो वाली वीडियो नहीं देखी है तो आप उस वीडियो को देख सकते हैं। जियोग्राफी वाले जो प्लेलिस्ट है वहाँ पर आपको मिल जाएगी कि हरियाणा का परिवहन, हरियाणा का रेल परिवहन, तो आप वो वीडियो देख सकते हैं। तो ये दिल्ली फिरोजपुर फिरोजपुर रेल मार्ग है। करनाल जिले का नीलोखेड़ी नगर निम्न में से किस रेल मार्ग पर स्थित है? तो ये दिल्ली अमृतसर रेल मार्ग पर क्या है, स्थित है। तो अगर आप ने वो वीडियो नहीं देखी है ना तो आप वो वीडियो देख लीजिएगा, क्योंकि वहाँ पर मैंने मैप की सहायता से आपको बहुत अच्छे से एक्सप्लेन करके बताया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, कपिल मुनि की तपोस्थली कलायत निम्न में से किस रेल मार्ग पर स्थित है? तो ये हमारा नरवाना कुरुक्षेत्र रेल मार्ग पर क्या है, स्थित है। वर्ष 2010 तक विश्व का सबसे बड़ा मीटर गेज वाला रेलवे जंक्शन निम्न में से कौन सा है? तो ये हमारा रेवाड़ी रेलवे जंक्शन है। तो ये मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, ये आपने ध्यान रख लेना है। जो हमारा रेवाड़ी रेलवे जंक्शन है ये विश्व का सबसे बड़ा मीटर गेज वाला रेलवे जंक्शन है, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अब देखिए हम आगे बढ़ते हैं और ये हमारा आज का लास्ट क्वेश्चन रहेगा। कालका शिमला रेल मार्ग से महात्मा गांधी द्वारा हिमाचल प्रदेश की यात्रा किस वर्ष की गई थी? तो इसकी जो यात्रा की गई थी वर्ष 1921 में की गई थी। आपने ये बात ध्यान रख लेनी है, जो महात्मा गांधी जब हरियाणा में फर्स्ट टाइम आए थे तो इनकी फर्स्ट टाइम जो गिरफ्तारी है वो 10 अप्रैल 1919 को की गई थी पलवल से। जो इनकी सेकंड गिरफ्तारी है वो 30 जुलाई 1919 को की गई थी हिसार से। महात्मा गांधी के जो आश्रम है या फिर जो संग्रहालय है वो पलवल में है, जिसकी स्थापना वर्ष 1938 में की गई थी। इसका जो उद्घाटन है, जो कि महात्मा गांधी आश्रम पलवल में है, इसका जो उद्घाटन है वो सुभाष चंद्र बोस ने किया था। और जो नेताजी सुभाष चंद्र बोस है, इनको नेताजी की उपाधि किसने दी थी? हिटलर ने दी थी। ये भी आपको ध्यान रख लेना है। और नेक्स्ट है, महात्मा गांधी के असहयोग आंदोलन को हरियाणा में गांधी की आंधी कहा जाता है। और इस गांधी की आंधी के खिलाफ कौन थे, ये भी आपने मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है। महात्मा गांधी की सेवा की पंडित अमीलाल ने, जो कि जींद माडा खेड़ी गांव से है। महात्मा गांधी के साथ तुलना की जाती है मूलचंद जैन की, जो कि गोहाना में इनका जन्म हुआ है। इन्हें क्या बोला जाता है? हरियाणा का गांधी बोला जाता है मूलचंद जैन को। तो फ्रेंड्स हम एक क्वेश्चन को और कंप्लीट कर लेते हैं, ये स्क्रीन पर दिख रहा है इसलिए। हरियाणा का एकमात्र ऐसा रेलवे जंक्शन जहां से सबसे ज़्यादा दिशाओं में रेल निकलते हैं, रेल मार्ग निकलते हैं। तो ये हमारा रेवाड़ी रेलवे जंक्शन है और यही क्या है, हमारा सबसे बड़ा रेलवे जंक्शन भी है। तो रेवाड़ी से छह दिशाओं में क्या होती है, ट्रेनें जाती है, तो इसीलिए ये क्या है, सबसे बड़ा है। अगर देखें, अगर ट्रेनें जाएंगी तो उनके आन, जब वो आएंगी वापस तो उनको खड़े रहने के लिए क्या चाहिए, स्थान चाहिए, तो इसीलिए क्या है, ये सबसे बड़ा है। छह दिशाओं में यहाँ से क्या जाती हैं, ट्रेनें जाती हैं। तो फ्रेंड्स ये हमारी आज की वीडियो थी। उम्मीद करती हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, अपने फ्रेंड सर्कल में वीडियो को शेयर जरूर कर देना। Thank you, धन्यवाद।